हालो फ्रेंद्स वेलकम बाक टू माई यूरूप चानल आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वह पढ़ने वाले हैं about money अब बहुत लोगों को यह वाला चीज लग रहा होगा कि यह तो बहुत बेसिक चीज़ है तो जर्णल ही होता है कि हम लोग क्या करते हैं बहुत एडवां चीज़ों के उपर जाना है तो at least basic चीज़ों के साथ ही शुरू करेंगे तो अगर मैं डिवांस टॉपिक लेके चलू तो मुझे भी थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा तो I thought to give it a try at least with the basic things कि सबसे पहले basic के साथ शुरू करें ताकि हम लोग से एडवांस चीज़ों के उपर जाएं तो हमारे पास बेसे डेटा अवेलेबल हो तो अगेर I'll try to make the video very short तो बहुत सारी basic term से इसके अंदर जो हम पढ़ने वाले हैं about the money तो देखे सबसे पहले करते हैं money होता क्या है देखो सबको पताए वाली चीज की सबसे पहले मारे पास क्या चीज़ होती भी बार्टर सिस्टम ऑफ एक्स्टेंज था बार्टर सिस्टम ऑफ एक्स्टेंज मींस कि हम गुड टो गुड एक्स्टेंज कर रहे हैं यानि कि में को आगर राइस की आज लोग money use कर रहे हैं तो बार्टर सिस्टम से money आया कैसे था निको जब भी कोई चीज नहीं invent होती है न उसका एक इस है पुरानी चीज में इंप्रूवाइजेशन हो रहा है यही तो काम होते है नहीं चीजों में सेम बार्टर सिस्टम के दावाइक थी उसको दूर किया इस चीज में यानि कि जो money है वो पैसे है अब अगर मैं बार्टर सिस्टम के ऊपर भी वीडियो बनाओ तो I think I don't think उसका को रिक्वार्मेंट थी बहुत ही बेसिक चीज हमारे पास में की good to good on exchange करके चलते हैं अब उसके पास मुझे देने के लिए वीट है उसके बास मुझ जरुत ही नहीं हो भीट की वाटेबु को जरुत ही नहीं हो राइस की डबल कोईसेदेंस ऑवांट मतलब जो एक्षेंज करने वाले दो पार्टी अवेलेबल है वो दो पार्टी के पास बहुत होने चाहिए ना दूसरे वाले को requirement है अगर में को चीज चाहिए ही नहीं जो स पर्टीकुलर गुट की सामने वाले को या से कहलों कि मुझे वह गुट देना भी नहीं है अब अगर मैं उसको कहूं कि या तु रख ले जब तेको ज़रत पड़ेगी तो तब यूस करियो तो यानि कि बहां पर वोची स्टोर करने के लिए होनी चाहिए बट जो हमारे पा हमारी चीज़ा चीज़ा कर सकते हैं मुझे मनी होता क्या है तो ये जो यूज करते हैं वो हमारे पास मैं मुण है वो करन्सी है कोई है हमारे पास में तो मीडम उसके लिए हम यूज कर रहे हैं अब इसमें क्या क्या चीजे इंकलूड होती है वह हम लोग इस वीडियो अगे डिसकस करने वाले हैं तो यह तो मुझी का मीनिंग था बहुत भी हमारे पास तो और सबसे पहले हमारे पास में मेजर ऑफ बाल्यू मेजर ऑफ वाल्यू जो पहली चीज हम यहां पर कर रहे हैं धिक अब बाड़ गुट गुट एक्षेंज ने वाला सिस्टम होता था उसमें क्या होना चाहिए आप प्रक्षाप हुआ चाहिए अब लागे जो दोनों का जो value है वो equal है यानि कि जितना valuable मेरे पास वाला गुड है क्या उतना ही valuable उसके पास वाला गुड है अब यह क्या होता है अब अगर अगर मुझे अभी राइस चाहिए वन गेज यह तो जितना value वो डिगाव करता है मैं उतना उसको money में pay कर रही हूं और यहां पर हम उसका value मेजर करके वो चीज़ एक्सेंज कर सकते हैं बट यह वाला प्रप्लम बाटर सिस्टम में था जो कि जो money को दूर करते है क्योंकि अब हम उस चीज़ को एक्जेग उसका value को मेजर करके उतना ही amount उसको pay कर सकते हैं जो कि वहां पर छोड़ा सा टफता करना इन बाटर करने के लिए पहले meal of exchange कुछ नहीं simple क्या होता था आपके पास में कि मुझे good के requirement है तुझे good के requirement है एक्सेंज कर लेते हैं यहां पर क्या value को मेजर करो और सामने वाले को दे दो अब हम good को exchange करने के लिए basically उस समयन को लेने के लिए उसको पैसे दे सकते हैं हमारे पस हम easily money को कहीं पर जाके यूज कर सकते हैं no one can refuse it कि नहीं मैं money नहीं ले रहा हूं ठीकि no one can refuse it क्यों क्यों कि हमारे पास पैसे हम उसको उतना value का दे रहे हैं अगर हम पैसे कमारे हम में क्यों कमारे हमारे requirements के लिए अब दूसरे पर सामने वाले मुझे free my good को दे देगा तो मुझे क्य कि मज़े सबढ़ करना मिर को मुझे लग्शीरी कार्ट चाहिए मुझे ब्यामड़ोट करने के लिए मुझे उस अब देना ही निपड़ा है क्या हूं तो मुझे करूं फिर में money को पिर में इक्षेंज है क्या रहा समान आता जाएक आता जाएगा जिसको चिना मेरे पाथ स को मेजर किया और अकॉर्डिंग यह उसका प्राइस पे कर रहे हैं तो यह पहली में प्राइटी वाली में प्राइमिरी फंक्शन से हैं से किन्डरी स्टोर ऑफ वाल्यू अब यह कहा था कि बाड़ा सिस्टम में हम चीजों को स्टोर नहीं कर सकते फॉदर फीचर मनी अब मु कहीं पर ड्राइस प्राइस आप ट्रांसफर और गली या निकी में घ्र नाषनल करके जा सकते हैं सब्सक्राइब कारन्सी यह उसको इन्टर बांटेशनल लेवल बाहर कोई है कश्मीर से आप लगा लो कि मुझे इधर चाहिए कश्मीर से कन्या कुमारे में कोई पैसे बेज रहा है तो इसंदाने कश्मीर में बैठा हुँ सकता है उसी इसको तो यह था बाहर को इसको समझेंगे हम क्या वोलते हैं बाइना पे लेटर होता है ना बहुत भारी जीज़ अभी खरीदो कल को पे कर देना ठीक है यानि कि जो हम फ्यूचर पेमेंट के लिए आप इसको यूज करते हो डेफर्ट पेमेंट के लिए टेडिट कार्ड इस गूड एक्जाम हैं sorry विशेष्टा है बोलते हैं तिंग फीचर को मेरे ख्याल से तो करेटर स्थिक्स होता है मन्दब बात वही है उसकी बी कि मनी जो है वो क्या क्या काम करता है आपका क्यों क्यों इतने अच्छी क्या है मारे पास मनी मनी है चुड़ो आगे देखो इवल्यूशन एंट इ है और हम बाटर स्ट्रम की बात कर रहे था अभी तो एक सप्टेबल मीडियम ऑफ एक्स्चेंज है वो कितना डवलप हुआ है आपका तब से अभी तक वह एवल्यूशन है कि जहां से चीज़ें शुरू हुई थी वहां से आज की डिट में जितना अभी इसके अंदर डवल अब कॉमोडिटी मनी इस वर्ड इस चीज के साथ के लिए वर्ड आप समझना वो होता है इंट्रिंसिक और एक्स्ट्रिंसिक वाल्यू एक बार मैं स्पेलिंग के लिए उसको लिग देती हूं ठीक है इंट्रिंसिक और एक्स्ट्रिंसिक ठीक है I'm sorry if I'm rock with the spelling so intrinsic और होता क्या देखो सबसे पहले कॉमोडिटी मनी कॉमोडिटी मनी हम मान के चलो यह वो मनी होती है यानि कि जो गुड हमने बनाया है उस गुड में जितना कॉस्ट लगा है वही उसका वाली हो जैसे में एक्जांपल है अब ले सकते हो ठीक है अलीफिन टीथ ठीक है वेल क्या होता है इंट्रिक वैयली उसके खुड की बाल्यू है और अंपकी क्बात करते हैं अब उसका के नोट अता है डॏ यह को बहुत कम होता है लेकिन उसकी के MENI इंक्रेंसिक वाल्यू मैई है नहीं को जटना वह चीज है तो इन ग्रेंसिक यॉल्यू उत इंक्रिंसिक वाल्यू इंक्लूड एंट्रिंसिक वाल्यू, इसके अंदर intrinsic value होती है यानि कि आपके पाश जो गोल्ड coin आता है अगर आप उसको पिगलाओगे तो भी आप जो है आपको वह वालुड का वालुड होता है आप उसको भी बैस सकते हो गोल्ड को पिला कि आपके बास कुछ हम क्या करते हैं एक चीज़ को में करा ना या को काई तो यूजी करते हैं निए पर यूज यह कि ढगे में इंस उंट्स Creators 2500 के अब आप इनके अंदर intrinsic value होती है नहीं होती है इसके अंदर कोई intrinsic value नहीं होती है जो मैंने आपको अभी बोला गर आप 2000 रुपई की value की चीज़ लेते हो तो हम आपको जो 500 रुपे का note है वो value का समान देगा लेकिन उसकी खुद की जो cost उसकी खुद की जो value है वो intrinsic value नहीं वो extrinsic value है कि RBI न जिसने वो note issue के उसने आपको यह liability बनी है कि आप अगर 500 रुपे का note यूज करोगे तो आपको 500 रुपे का सामान मिलेगा लेकिन अगर आप उसनों को जला दो फार दो तो उसकी कोई value नहीं र करेंगे ठीक है bank money which includes your checks and drafts वो bank money होता है तो यह evolution की भी हम बात करें साथ की साथ में कि पहले आपको पता होगा पहले ही चीज़े चलती थी कि जो transaction है वो होता था इन चीजों के साथ में कि जो इन चीजों का यूज करनी है तो मैं उसके लिके दे दूसको payment कर दूंगी वहां which is digital currency another alternative method for transaction cryptocurrency अब cryptocurrency के बारे में बहुता discuss नहीं करेंगे I'll try to make another video over the topic cryptocurrency क्योंकि अपने आपने अच्छा गास लेंदी वीडियो है but for a brief description it is just a digital currency जो हम alternate आप यूज कर सकते हो as a currency आप इसके एक्षेंज के लिए यूज कर सकते हो although it is not very popular but still it is another type of money अब जो मैंने आपको अभी कहा था कि वह गाना discuss about fat money तो उसके साथ एक और topic हमारे हाँ पर जुड़ जाता है which is legal tender ठीक है I think if we are talking about fat money तो हमको legal tender भी at least एक बारी पढ़ लेना चाहिए क्योंकि बहुत लोगों को ना यह difference नहीं पता होता कि fat money legal tender में actually difference होता क्या है ठीक है तो वो समझना बहुत जरूद है कि जो money हम लोग यूज कर रहे है current में अगर मेरे पास में 10-20-50-500-2000 का note है अगर हम वो currency यूज कर रहे है तो वो फियाट है या फिर लीगल tender है तो बहुत लोगों को यह वाला difference जो है न वो नहीं पता होता तो देखो fat money होता क्या है to make the money fat money इसको though at least condition simultaneously fulfill करना definitely required है important है तो पहला कौन सा है देखो पहला हमारे पास में है first condition की अगर हम बात करें it should be in a currency form whether it is paper or the coins एक currency की form में होना चाहिए आपके पास में ठीक है currency की form वो मतलब चाहिए हमारे पास वो coins हो या फिर हमारे पास में वो paper notes हो so currency की form में होना चाहिए वो पहली चीज जो required है हमारे पास इसके दूसरी condition क्या है it should be issued by the like king queen or the government or the any issue जो authorized जो हमारी वो त्याना category यानी की जैसे आर्वे होगे तो second is authorized currency होनी चाहिए वो हमारे पास में यानी की issued by authorized person पहले king वगेरा होते थे और अभी हमारे पास में सरकार्य और RBI जो होती है वो होती है ठीक है होना ही होना चाहिए यानि कि automatically यह दो conditions तो इसके अंदर include होनी ही होनी चाहिए otherwise वो legal tender consider नहीं होगा ठीक है अब इसके अंदर दूसरी condition क्या है कि वो currently जो है economy में वो applicable होनी चाहिए लागू होनी चाहिए यानि कि वो जो legally जो currency है वो legally economy में applicable होनी चाहिए वो legally का मतलब क्या हुआ कि RBI के द्वारा जो currency issue कर रहे country के अंदर government by RBI के द्वारा वो currency जो है वो legally economy में applicable होनी चाहिए वो यूज करने लाइक situation में होनी चाहिए देशे के एक example लेते हैं देखो हम बात करते हैं वो 500 और 1000 के note की जो demonetization से पहले चलते थे ठीक है अब हम यह देखते हैं कि वो 500 और 1000 के note जो है वो fiat money legal tender है या फिर नहीं है देखो पहली condition क्या थे हमारे पास currency की form में है definitely currency की form में है दोनों के दोनों authorized person ने issue किये थे बिलकुर authorized person ने issue किये थे क्यों आर्वे ने issue किया तो currency को that means जो 500 और के note demonetization से पहले जो हमारे पास चलते थे वो fiat money है वो वाले जो दोनों से क्या वो legal tender है या फिर नहीं है तो वो legal tender नहीं है क्यों नहीं है देखो यह दो condition फुल्फिल करते हैं वो definitely but इसका जो second condition है क्या वो legally आपने cable है country के अंदर क्या वो लागू होते हैं क्या उसको यूज कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हो कहीं पर जाके तो वो जो है वो legal tender नहीं है ठीक है तो इसके लिए big yes वो currency के लिए और इसके लिए big no अब जैसे जो currently हमारी currency चल रहे हम सीधा-सीधा 2000 के लेते हैं हमारा pink color वाला 2000 का note आता है क्या वो fat money है definitely currency की form में है और RBN issue किया हुआ था तो fat money तो है fat money है हमारे पास में legal tender है तो first condition तो automatically fulfill हो रही है क्योंकि वो fat money है क्या second condition को fulfill करता है अगर कोई पीडाउट होता है तो जो जो पहले वाले नोट थे वो fat money तो है so just let me know in the comment section and thank you so much for watching like share and subscribe bye bye thank you so much